review के tab में last option restrict editing के option को discuss करते हैं actually restrict editing का purpose आप अपने document को just read only बनाना चाहते हैं आप यह चाहते हैं कि आपकी file open ज़रूर हो लेकिन उसके कोई काम ना कर सके of course उसका print out निकाला जा सके लेकिन उसके कोई editing ना हो changing ना हो restrict करें आप उसके editing को तो आप जाते हैं restrict editing के अंदर करते हैं edit restricting और इस पर check लगाते हैं allow only this type of editing in the document no changes read only आप इसे लगा देते हैं and then finally आप अगर password apply करना चाहें तो yes start reinforcing protection पर click करते हैं password आप बताएंगे like कुछ भी और same password को re-inter करते हैं इस situation में मैंने यहाँ पर password ABC दिया है and then simply मैं okay करके बाहर आ जाता हूं district editing की इस panel को अब हम off कर देते हैं इस document पे अगर अब मैं कोई नया काम करने की कोशिश कर रहा हूं तो देखें system उसे accept नहीं कर रहा और मेरे पास फॉरण से district editing की window open हो रही है और मुझसे कहता है कि अगर आप इस पे editing करना चाहते हैं तो आपको permission required है अगर मेरे पास originally password है तो of course मैं यहां पर password इंटर करूँगा like stop protection और मुझसे password पूछ रहा है तो मैं password इंटर करूँगा correct password दूँगा तो file open होगी wrong password दूँगा तो file open नहीं होगी so अब की बार मैं stop protection पे जाकर ABC एक correct password दे रहा हूं and then okay आप देखें file दुबारा से working mode पर आ गई है और अगर मैं यहां पर कोई भी text type करना चाहता हूं so मैं यहां पर new text type कर सकता हूं so again मैं अपनी file को एक password दे रहा हूं और अब की बार password देकर मैं अपनी file को close करूँगा और यह देखना चाहता हूं कि अगर मैं next time file को open कर रहा हूं यह मैंने फाइल पर password दे दिया, कुछ काम करनी कोशिश कर रहा हूँ, नहीं हो रहा, आप देख सकते हैं, the modify is not allowed because the selection is locked, okay, मैं अपनी फाइल को save कर रहा हूँ, और मैं desktop पे suppose करें, इसे एक नाम देता हूँ, like password, file, right, and then file को close कर रहा हूँ, file को दुबारा open करनी की कोशिश कर र रही है, kept button प्रेस किया, मैंने सारे taps मुझे नजर आ गए, file open ज़रूर हो रही है, लेकिन again मैं इस पर काम नहीं कर सकता, तो यह read only file बन गई है, इस पर आप काम उसी सूरत में कर सकेंगे, जब आप stop protection के option को use करेंगे, and then आप तमाम जो भी password आपने दिया है, वो password आप पासवर्ट हटाने के बाद लाजमी है कि आप एक दफ़ा file को save जरूर करें, उसके बाद आप जो चाहें देखें काम करना चाहें, तो वो काम हो पा रहा है, को issue नहीं है इसके अंदर, file को बगएर password के अगर आपने save करके close किया है, मैं save कर रहा हूं, मैं file को close कर रहा हूं, same कि उसके कोई password ली था, इसलिए अब यह normal mode पर है, मैं उसके जो चाहें काम कर सकता हूं,